लास्ट वेडनेसडे को मैंने एक वीडियो रिकॉर्ड किया था जहां पे operator का हम पोजीशन कैसे निकालें शेयर बाजार में, इसके बारे में चर्चा की थी। और लास्ट वीडियो को जो डिस्कशन था it was more focus around derivatives, कि जो फ्यूचर्स एंड ऑप्शंस में जो पोजीशन लेते हैं और टिपिकली बड़े operator जो है वो फ्यूचर्स एंड ऑप्शंस पे ज़्यादा पोजीशन लेते हैं, तो उनके बारे में मैंने आपको डिटेल में बताया था कि कैसे आप डेटा को देख के किस Sector में उनका इंटरेस्ट है और किस स्टॉक में उनका इंटरेस्ट हो सकता है, उसका अंडरस्टैंडिंग मैंने आपको दिया था। अगर आपने वो वीडियो देखा होगा तो आप समझ गए होंगे, और नहीं देखा होगा तो आप वो देख लीजिए, उसका लिंक दे रहा हूँ यहाँ पे। देखेंगे तो एक operator ड्रिवन मार्केट में कैसे पार्टिसिपेशन होता है, इसका पूरा आपको अंडरस्टैंडिंग मिल जाएगा। उस वीडियो में मैंने आपको कहा था कि ये तो डेरिवेटिव्स की बात होगी, Cash market का एक अलग तरीका है मार्केट को समझने का, operator का पोजीशन को समझने का, तो इस पर मैं अलग वीडियो बनाऊंगा। तो मैं आ गया, एक अलग वीडियो बना रहा हूँ। और Cash market में किस Sector के अंदर में operator का इंटरेस्ट ज़्यादा है, किस स्टॉक के अंदर में आपको ध्यान रखना चाहिए, इसके बारे में डिटेल चर्चा करेंगे। दोस्तों मेरा नाम है Vivek Bajaj और मैं हूं मार्केट में कई सालों से। दोस्तों operator कौन है, चर्चा मैंने की थी, फिर से रिपीट कर रहा हूं। Operator है वो बड़े लोग जिनके पास में बहुत पैसे हैं और जो मार्केट में किसी स्टॉक में बड़ा पोजीशन बैठा के रखें ताकि वो उस पोजीशन को डिफेंड कर सके और उसके हिसाब से उस स्टॉक को चला सके। वैसे नेगेटिव कॉनोटेशन है, बट नेगेटिव मत लीजिए, because हम सब पॉजिटिव लोग हैं, ऑप्टिमिस्टिक लोग हैं। हमारा काम है अपॉर्चुनिटी को ढूंढना, उस पर घुसना, पैसे बना के निकल जाना। ठीक है, तो डिस्कशन में आ जाते हैं कि Cash market में operator का पोजीशन कैसे देखें। तो एज यूजुअल stockedge का यूज करेंगे और निकालने की कोशिश करेंगे कि ये operator कर क्या रहा है। तो आज है 22 ऑफ जुलाई। आज मैं 22 जुलाई को क्यों रिकॉर्ड कर रहा हूँ, क्योंकि मुझे नेक्स्ट वीक ट्रैवल करना है, तो मुझे लगा कि आज मैं आपके लिए रिकॉर्ड करके चला जाता हूँ। तो 21 जुलाई का डेटा अभी मिलेगा क्योंकि अभी शाम का समय है। जनरली क्या होता है, रात को डेटा अपडेट होता है, तो तकरीबन साढ़े सात आठ बजे अगर एक्सचेंज जो माई बाप है अगर वो हमको डेटा टाइम पे दे दे तो हम आपको टाइम पे अपडेट कर देते हैं, नहीं तो कई बार ऐसा होता है कि डेटा थोड़ा रात तक अपडेट होता है। बट नॉनदलेस आज हमको 21 तारीख का डेटा मिलेगा, तो हम उसको बेस करके निकालने की कोशिश करते हैं कि कल operator ने क्या किया। ठीक है, तो यहाँ scan में जाएंगे, scan में volume एंड delivery scan. मैं आपको एक बात बता देता हूँ कि ये जो डेटा है ना, ये मैं सालों साल से यूज़ करता हूँ as a real market participant, market के अंदर में बड़ा मूवमेंट प्रेडिक्ट करने के लिए। तो अभी आज के रेट में मैंने इसको आप लोगों के लिए ओपन अप कर रखा है कि अगर आप कर सकते हैं तो कर लीजिए, बिकॉज इससे बहुत कुछ आपको भी पता लग जाएगा। ठीक है, तो volume एंड delivery scan में जाके high trade and deliver quantity, इस पे ध्यान रखिएगा। हाई ट्रेड एंड डिलीवर मतलब वो शेयर्स जिसके अंदर में trading भी एवरेज से ज़्यादा हुई है, और एवरेज मैंने यहाँ पर पकड़ रखा है तकरीबन पाँच दिन का एवरेज, तो एवरेज से ज़्यादा trading भी हुई है और एवरेज से ज़्यादा डिलीवरी भी हुआ है। इसका मतलब यहाँ operator ने डेफिनेटली दस्तक दे दी है। ठीक है, तो यहाँ पर एनएससी stocks पूरा सिलेक्ट किया हुआ है। एक काम करते हैं, इसको थोड़ा सा फिल्टर कर लेते हैं, इसको एनएससी 500 में रिस्ट्रिक्ट कर लेते हैं, या ऐसा करिए stockedge में जो मेजर स्टॉक है उसमें रिस्ट्रिक्ट कर देते हैं। stockedge मेजर स्टॉक का मतलब हो गया मोटा मोटी एक्सचेंज के अंदर में जो मेजर stocks हैं जिनमें डेप्थ है, लिक्विडिटी है, जो किसी न किसी इंडेक्स का पार्ट है, जिनमें लिक्विडिटी है कि आप एंट्री एग्जिट कर सकते हैं, हम उसको कंसिडर करते हैं। तो ये मेजर stocks का 21 तारीख को ये डेटा है, इसको डाउनलोड कर लें। चलिए इस डेटा को एक्सेल शीट में डाउनलोड करते हैं। देखिए आपको तो पता है ना मुझे एक्सेल से कितना प्यार है, और मैं सबको बोलता हूँ कि अगर एक्सेल से प्यार नहीं किया तो क्या किया, बिकॉज एक्सेल ही तो अल्टीमेटली आपको अलग-अलग तरीके से डेटा से खेलने का मौका देता है। और अगर आप एक्सेल नहीं जानते तो मैं आपको मेरा जो excel course है जो हमने रिकॉर्ड कर रखा है, ज़बरदस्त एक्सेल का कोर्स है, उसका लिंक इस वीडियो के नीचे दे दूंगा और कूपन कोड भी दे दूंगा। थोड़ा पैसा लगेगा लेकिन लीजिएगा और सीख लीजिएगा, बिकॉज एक्सेल आपके लाइफ लॉन्ग जर्नी में आपको काम आएगा। ठीक है, अब चलते हैं इस एक्सेल के अंदर में, थोड़ा इसको जूम आउट करते हैं ताकि आप यू नो टेक्स्ट का थोड़ा बड़ा देख सकें। ऊपर का ये हेडर को मैं एक बार डिलीट कर दे रहा हूँ मेरा ईज के लिए। ठीक है, कुछ कुछ मैं एक बार हाइड कर दूंगा। तो अब इसके अंदर मैं क्या करूंगा, कुछ कुछ चीज़ों को मैं एक बार हाइड कर लेता हूँ। मेरे इतने सारे एक्सेल में डेटा पॉइंट्स हो गया, तो सिंबल एक्सचेंज को मैं एक बार हाइड कर देता हूँ। ठीक है, Sector रहने देता हूँ, इंडस्ट्री रहने देता हूँ। Deliver quantity, delivery times, average deliver quantity मतलब लास्ट पाँच दिन का average delivery, trade quantity, trade times, average trade quantity, closing price, change in price और सिंबल। ठीक है, अब हम इंसर्ट करते हैं पिवट। दोस्तों पिवट एक्सेल का जबरदस्त फंक्शन है। अगर कोई पिवट यूज करना सीख जाए ना, गारंटी लेता हूं कि आपको कोई मात नहीं दे सकता है आपकी एनालिसिस के अंदर में। तो पिवट को अपने यूज करेंगे। मुझे क्या देखना है, मुझे देखना है कि किस Sector के अंदर में इंटरेस्ट है लोगों का, तो Sector को मैं रो में टान लेता हूं, तो ये सेक्टर्स आ गए। उसके बाद मुझे क्या देखना है कि डिलीवरी कितना टाइम्स हुआ है सेक्टर्स के अंदर में, तो डिलीवरी को टाइम्स को यहाँ ले आते हैं, ट्रेडेड का टाइम्स को भी यहाँ पर ले आते हैं। अब देखिए यहाँ पर ऑटोमेटिकली सम ले रहा है। सम का मतलब हो गया कि जितने भी कंपनीज है उस Sector के अंदर में उसका डिलीवरी टाइम्स, टाइम्स का मतलब हो गया आज का डिलीवरी विजा विज लास्ट पाँच साल का पाँच दिन का एवरेज डिलीवरी कितना टाइम्स है। तो सम हमारे लिए सही डेटा नहीं है, इसको हम एवरेज कर लेते हैं। तो वैल्यू फील्ड को चेंज करके एवरेज कर लो, इसको भी चेंज करके एवरेज कर लो। तो ये हो गया एवरेज इस सेक्टर के अंदर में कितना टाइम्स डिलीवरी हुआ है। ठीक है, थोड़ा इसको डेटा को क्लीन कर लेता हूँ, तो फॉर्मेट कर लेता हूँ और नंबर कर लेता हूँ, तो ये आ गया। ठीक है, बरोबर है। अब एक चीज जो रह गई वो है कि अब इस सेक्टर के अंदर में जो stocks है उनको भी लेके आया जाए। तो stocks को यहाँ पर टान लेता हूं मैं, तो stocks का नाम यहाँ पर मैंने टान लिया, तो stocks भी यहाँ पर आ गए। साथ में जो भाव चेंज हुआ है stocks का उसको भी ले आते हैं, तो प्राइस चेंज को भी ले आते हैं, प्राइस चेंज के अंदर में भी एवरेज, तो एवरेज को ले आते हैं। वाह वाह, अब आ गया हमारे पास में हमारा जबरदस्त डेटा। ये देखिए stocks के नाम भी आ गए हैं। एक काम करता हूं, एक बार राइट क्लिक करके इसको मैं एक्सपैंड को, आ, इसको थोड़ा सा एक्सपैंड इंटायर फील्ड, तो एक मिनट, राइट क्लिक करके इसको मैं कोलैप्स इंटायर फील्ड कर लेता हूं, तो मुझे सेक्टर वाइज सामने नजर आ गया कि किस सेक्टर के अंदर में एवरेज में क्या हुआ है। ठीक है, आप मेरे साथ हैं? नहीं है तो ये वीडियो रिपीट करके देखिएगा जरूर, बिकॉज बहुत अच्छा एक्सरसाइज मैं कर रहा हूं। अब मुझे क्या करना है, क्योंकि मैं डिलीवरी को बेस मान रहा हूं तो मैं इसके हिसाब से इसको सॉर्ट करूंगा। तो सॉर्ट लार्जेस्ट टू स्मॉलेस्ट, तो लॉजिस्टिक सेक्टर में डिलीवरी 9 टू 10 टाइम्स हुई है, सिंपल सी बात है, और प्राइस तकरीबन 15.8% एवरेज में बढ़ा है। ठीक है, अब आगे बढ़ते हैं। अब इसमें अगर मैं सेक्टर में स्टॉक देखूं तो एक ही स्टॉक है, एजिस लॉजिस्टिक, जिसमें डिलीवरी भा, भारी हुई है, ट्रेडेड क्वांटिटी भी ज्यादा, प्राइस भी बढ़ा है, तो ये तो ऑब्वियसली बात है, एक ही स्टॉक है। एक बार दूसरे सेक्टर में जाते हैं, हेल्थ केयर में। हेल्थ केयर के अंदर में एवरेज में डिलीवरी अच्छी खासी हुई है। ये जो डिलीवरी stocks है इसको भी राइट क्लिक करके मैं सॉर्ट कर लेता हूं लार्जेस्ट टू स्मॉलेस्ट। यस, अब देखिए क्या दिख रहा है, एरिक लाइफ साइंस जिसमें 17 टाइम्स डिलीवरी हुआ है, क्वांटिटी ट्रेडेड भी बहुत है, भाव बढ़ा है 1.3%, मतलब इसमें कुछ तो है, कुछ तो हो रहा है। तो पहली बात, इससे हमको एक क्या आइडिया लग गया, सेक्टर्स का आइडिया लग गया कि कल जिसके अंदर में operator ने कुछ किया है। एक बार मैं सेक्टर का आइडिया लग जाता है तो मैं stocks को भी देख सकता हूं। अगर मैं एक एक स्टॉक को अब एनालाइज करूं तो चलिए हम लोग Tradingview में चलते हैं और चार्ट को एनालाइज करते हैं। तो एरिस लाइफ साइंस को सबसे पहले स्टडी करते हैं। देखिए ये सब तो स्टडी तो करना ही पड़ेगा, अगर हम स्टडी नहीं करेंगे, एरिस लाइफ साइंस, सॉरी, तो एरिस लाइफ साइंस का अगर मैं चार्ट को देखूँ तो ये एरिस लाइफ साइंस का चार्ट है। तो आपको मेरा आरएस मॉडल पता होगा। आरएस मॉडल में हम क्या देखते हैं कि end of the day RS उसका 55 जीरो के ऊपर होना चाहिए, टू आवरली आरएस भी जीरो के ऊपर होना चाहिए और बाई ट्रिगर देना चाहिए, और ये 21 पीरियड का आरएस है ये भी पॉजिटिव होना चाहिए। तो ये स्टॉक का स्ट्रक्चर बहुत लाजवाब है, बहुत लाजवाब। इनफैक्ट ये स्टॉक आज भी 1.25% बढ़ा है। और आप देखिए, याद रखिए मैंने क्या बोला था, ये डेटा जो मैं एनालाइज कर रहा हूँ ये कल का है डेटा। तो आज मैं अभी जब रिकॉर्ड कर रहा हूँ जो तकरीबन 5 बजे हैं, आज ये 1.25% बढ़ा है, लेकिन ये अपने मूविंग एवरेज, ये वाला जो मूविंग एवरेज है अभी भी इसके नीचे है। तो ये स्टॉक है इंटरेस्टिंग, लेकिन अभी भी इसके अंदर में थोड़ा सा स्ट्रेंथ आना बाकी है, ठीक है। Next Gland Pharma, Gland Pharma में क्या होगा, देखिए इसका प्राइस गिरा है, तो प्राइस गिरा मतलब कहीं ना कहीं operator इसमें से एग्जिट किया है। चार्ट देखिए, चार्ट क्या बोल रहा है, दुम दुम दुम। इस स्टॉक के अंदर में आप एंटर कर सकते हैं, मोमेंटम के हिसाब से नहीं कर सकते हैं। वैल्यू investing देखना पड़ेगा फंडामेंटली क्या वैल्यू investing के लायक है कि नहीं स्टॉक, ठीक है, तो हम ध्यान नहीं देंगे। उसके बाद चलते हैं अबॉट इंडिया। वाह, ब्यूटीफुल चार्ट, कैसा दिख रहा है आपको? टू आवरली के अंदर में मोटा मोटी जीरो के पास सुपर ट्रेंड थोड़ा नेगेटिव है, लेकिन ओवरऑल ये स्टॉक के अंदर में स्ट्रक्चर बहुत अच्छा है। कब एंट्री करूंगा? जब टू आवरली जीरो के ऊपर रहेगा आरएस और सुपर ट्रेंड भी पॉजिटिव होगा तब तक। लेकिन ये चार्ट स्ट्रक्चर वाइज ये बहुत अच्छा स्टॉक है, इसको हमको अपने वॉच लिस्ट में डाल लेना चाहिए एज ए ट्रैकर, ठीक है। अब एक बार हेल्थ केयर से दूर हटते हैं, टेलीकॉम में आते हैं। टेलीकॉम में क्या हुआ, टाटा कम्युनिकेशन जिसके अंदर में चार परसेंट, चार टाइम डिलीवरी ज्यादा हुई है, इलेवन टाइम ट्रेड ज्यादा हुआ है। तो इसको देखते हैं, तो एक बार एक काम करते हैं, इसको stockedge में देखते हैं। तो टाटा कम्युनिकेशन की बात करते हैं, तो टाटा कम्युनिकेशन का जो, अ, डिलीवरी है, देख के ही आपको दिख रहा है कितना बड़ा volume हुआ है और कितना, अ, डिलीवरी हुआ है। तो डिलीवरी काफी हाई हुई है। उस दिन का वीवैप है तकरीबन 1054, तो 1054 एक बहुत इंपॉर्टेंट लेवल हो गया टाटा कम्युनिकेशन का। कल स्टॉक 10% बढ़ा है, आज इस स्टॉक का क्या हुआ देखें। आज इस स्टॉक में हल्का सा वीकनेस है, 2% कमजोर है और ये स्टॉक जो है 1056 में क्लोज किया है। स्ट्रक्चरली ये स्टॉक एक स्ट्रेंथ स्टॉक है, दिख रहा है सामने से। तो नीचे ही जब आता है तो हमको लेना है स्टॉक के अंदर में, क्यों? क्योंकि operator ने भी यहाँ पे लेने का इंटेंट दिखाया है।
ठीक है, आगे बढ़ते हैं। हॉस्पिटैलिटी, इसमें क्या हुआ? इसमें ये चार stocks हैं जिनके अंदर में डिलीवरी बेस काम हुआ है, जिसमें four point eight two restaurant brands Asia, Mahindra holiday three point five seven, E I H three point four seven और लेमन ट्री one point six one. Price increase भी इनका क्लियरली नजर आ रहा है, तो एक एक करके करें। चलिए, restaurant R E S T A U, restaurant brand Asia, beautiful chart, strong stock, R S ऊपर, मूविंग एवरेज ये वाला जो था इसका एक रेजिस्टेंस से नीचे घुमाए, इसके ऊपर मेरे हिसाब से मैं क्या करूंगा, ये जो लेवल है इस पे मैं अलर्ट डाल दूंगा। जब ये स्टॉक 121 इस लेवल को तोड़ेगा तब मैं इस स्टॉक के अंदर में एंट्री करूंगा, नहीं तो मैं एंट्री नहीं करूंगा। देखिए क्या होता है कि जब हम एक एक सेक्टर को, एक एक स्टॉक को जब एनालाइज करने बैठते हैं तो एक स्टॉक का कैरेक्टर पता लग जाता है। और जब आप किसी भी सॉफ्टवेयर में, चाहे वो stockedge है या Tradingview, अलर्ट सेट कर देते हैं तो आपको याद आ जाएगा कि अरे मैंने इसलिए इस स्टॉक में अलर्ट सेट किया था। तो फिर आप तभी ट्रेड करते हैं जब इस अलर्ट के कारण कुछ प्राइस में एक्टिविटी आती है। आगे बढ़ते हैं, महिंद्रा हॉलिडे, ये अपने को बहुत अच्छा स्टॉक दिख गया अभी। ये सारे कंडीशन में ये स्टॉक परफेक्ट लग रहा है। ये अपना प्रीवियस स्विंग हाई को भी तोड़ चुका है, आरएस भी इसका स्ट्रांग ही है और टू आवली के अंदर में भी सुपर ट्रेंड पॉजिटिव है। तो मेरे को अगर पैसा डालना है तो महिंद्रा हॉलीडे में डालूंगा, बिकॉज यहाँ पर operator भी शायद घुसा हुआ है। बात समझ में आ रही है? ऐसे होमवर्क करके ना हमको सिर्फ दस स्टॉक में पोजीशन बनाना है, पच्चीस से तीस स्टॉक को हम ट्रैकर में डालेंगे और जितना हम फोकस्ड काम करेंगे कि वो पच्चीस स्टॉक में ही हम अपॉर्चुनिटी ढूंढेंगे, उतना चांसेस हाई है कि उन stocks में हम पैसा बना सकेंगे। तो operator का एक्शन, जैसा कि मैंने लास्ट वीडियो में कहा था कि सेक्टर लेवल पे एक्शन होता है और स्टॉक लेवल पे एक्शन होता है, तो सेक्टर लेवल पे एक्शन को समझने का इससे अच्छा कोई फ्रेमवर्क नहीं हो सकता है, क्योंकि ऐसे कई सेक्टर होते हैं जिसमें इंडाइसेस नहीं है, जैसे बैंकिंग में है, ऑटो में है, रियल एस्टेट में, इन सब में इंडाइसेस हैं, बट हॉस्पिटैलिटी में तो कोई इंडाइसेस नहीं है, तो आप कैसे जज करोगे? एक ही तरीका है कि average price movement of that stocks in the sector, average delivery कितना बढ़ा है, एवरेज ट्रेड कितना हुआ है। ठीक है, कुछ एक और, एक तो एक और, अ, सेक्टर ले लें before we end this video. तो बैंकिंग, बैंकिंग में 3.64% का मूवमेंट हुआ है कल एवरेज में, जिसमें डिलीवरी भी अच्छी हुई और इंडसइंड बैंक के अंदर में अच्छा खासा मूवमेंट, अच्छा खासा delivery. So let's see IndusInd bank in StockEdge first.
IndusInd bank chart में आते हैं डिलीवरी में तो अच्छा खासा डिलीवरी हुआ है। इसका वीवैप इज 935, मतलब ये मेरे लिए बहुत इंपॉर्टेंट लेवल हो गया है क्योंकि operator टिपिकली अपने वीवैप पे वर्क करता है, हमेशा याद रखिएगा। इंडसइंड बैंक अब नाइन, इसको मैं 935 पे एक मार्क कर देता हूँ लाइन कि इस लाइन पे operator ने कल पोजीशन बिल्ड की है। ये बात समझ में आई कि जिस दिन का वीवैप होता है वो operator का टिपिकल बाइंग रेंज होता है, तो इसके नीचे स्टॉक को जाना का संभावना कम है। अब आप देखिए इसका चार्ट स्ट्रक्चर देखिए, परफेक्ट स्ट्रक्चर है, मुझे इसमें कहीं पर भी प्रॉब्लम नहीं लग रही है एंट्री करने में, तो मैं इसको देखूंगा। क्यों? क्योंकि operator इसमें घुसा हुआ है। सेकंड यस बैंक, चलिए इसको भी देखते हैं। क्या लग रहा है इसका, आ, इसका वीवैप देख लें एक बार। तो यस बैंक का चार्ट हमेशा एक कोई भी स्टॉक में आप आओ ना तो एक मोटा मोटी उसका स्ट्रक्चर देख लो, वीवैप वीवैप देख लो, तो एक फील आ जाती है उस स्टॉक के अंदर में चल के। इसका वीवैप है 14.14, बहुत ही अच्छा नंबर है ये। आ, इसको मार्क कर देते हैं 14.14। ये हो गया इसका एक बहुत क्रिटिकल लेवल, इसके नीचे जाने की संभावना कम है। इनफैक्ट आप देखिए ये जो लेवल था ये यहाँ का ऑलमोस्ट स्विंग के ऊपर चला गया है। तो it's a strong stock because RSP positive है, टू आवरली आरएसपी पॉजिटिव है और सुपर ट्रेंड भी पॉजिटिव है। तो ऐसे करके मैं अपने stocks को आइडेंटिफाई करूंगा, अपने वॉच लिस्ट में ऐड करूंगा और कोशिश करूंगा कि मैं वही 30 35 40 स्टॉक तक ही अपने एनालिसिस को लिमिट रखूं, क्योंकि कोई ना कोई operator है जो स्टॉक में है, तो operator जहां जो करना चाहता है मैं भी तो वही करना चाहता हूं, है ना। तो ये वीडियो के अंदर में मेरा ऑब्जेक्टिव यही था आपको बताना कि operator ज़रूरी है, operator का चाल को समझना ज़रूरी है, एक मोटा मोटी व्यू बनाना सेक्टर का और उसके बाद स्टॉक में घुसना भी ज़रूरी है। अगर ये वीडियो और इसके पहले वाला वीडियो को आप साथ में मिलके एनालाइज करें तो वो stocks जिनमें ओआई भी अच्छा खासा बढ़ा है और डिलीवरी भी बढ़ा है और प्राइस एक्शन भी बोल रहा है कि सही है, वीवैप के ऊपर ट्रेड कर रहा है, इसका मतलब वो स्टॉक सही है, उसी में फोकस रखिए। जब जब मार्केट करेक्ट करेगा वो स्टॉक थोड़ा करेक्ट करेगा, उसी समय घुसिए, या स्टॉक जब ब्रेकआउट कर रहा है तब घुसिए। ये अगर मॉडल हम फॉलो करेंगे लाइफ होगी जिंगलाला, मार्केट के अंदर में आप कंट्रोल्ड वे में पार्टिसिपेट कर पाएंगे। I hope you like this video and I hope आप मेरे वीडियोस अपने दोस्तों के साथ शेयर करोगे और आपने सब्सक्राइब कर रखा होगा मेरा चैनल, because subscribe करेंगे तभी तो पता लगेगा कि मैं और वीडियो बना रहा हूँ। Thank you. चलिए bye bye, please take care and trade safe in market. Bye bye.